प्रश्न संख्या छियानवे से सौ, नाइन्टी सिक्स टू हंड्रेड। छियानवे से सौ में देखते हैं कि आठ एग्जीक्यूटिव हैं, A B C D E F G और एच, और सभी आठ अलग-अलग जगहों पे रह रहे हैं। सभी आठ अलग-अलग जगहों पे रह रहे हैं, ऐसा दिया हुआ है प्रश्न में। और सब तीन अलग-अलग विभागों, विभागों में काम करते हैं। कोई, कोई भी विभाग में तीन व्यक्ति से ज़्यादा नहीं कर सकते और दो व्यक्ति से कम नहीं कर सकते, ऐसा प्रश्न दिया है। अब आगे पढ़ते हैं और सबको भरते हैं इस तरीके से। बी जो है दिया है, बी जो है वो मार्केटिंग में काम करता है, बी मार्केटिंग में काम करता है और चेन्नई या दिल्ली में नहीं रहता। इस बात को दिमाग में रखिएगा कि बी चेन्नई या दिल्ली में नहीं रहता, बाकी किसी शहर में रह सकता है, बैंगलोर में, मुंबई में, कोलकाता में, दिल्ली में, हैदराबाद में, चंडीगढ़ में, मगर चेन्नई दिल्ली को छोड़ के चेन्नई दिल्ली में नहीं रहता बी। ठीक है। अब आगे दिया है कि ई जो है वो एचआर में काम करता है, ई एचआर में काम करता है और ये भी चेन्नई और दिल्ली में नहीं रहता, ई भी चेन्नई और दिल्ली में नहीं रहता। एफ, एफ जो है वित्त विभाग में काम करता है, फाइनेंस में काम करता है एफ, फाइनेंस में, और कोलकाता में रहता है। एफ कोलकाता में रहता है, कोलकाता में। एफ का पता चल गया कि एफ कोलकाता में रहता है। एच जो बी के साथ काम करता है, अर्थात क्या करता है एच, मार्केटिंग करता है। एच जो बी के साथ काम करता है अर्थात मार्केटिंग करता है, हैदराबाद में नियुक्त है, ये हैदराबाद में नियुक्त है। अब सी का दिया है कि सी लखनऊ में नियुक्त है, सी लखनऊ में नियुक्त है और सी एच और एफ के साथ काम नहीं करता। एच का मतलब हो गया मार्केटिंग नहीं करता, एफ का मतलब फाइनेंस में भी काम नहीं करता, मतलब सी क्या करता है, एचआर का काम करता है। सी एचआर का काम करता है, लखनऊ में नियुक्त है। अब एक और बात बता रहा है कि व्यक्ति जो विपणन विभाग में काम करता है अर्थात मार्केटिंग में काम करता है वो चंडीगढ़ में नहीं रह सकता। अब मार्केटिंग में बी काम करता है और एच काम करता है, तो ये दोनों चंडीगढ़ में नहीं रह सकते।
अब बी के बारे में एक और चीज़ दी हुई है कि बी जो है चेन्नई या दिल्ली में नहीं रहता। बी चेन्नई या दिल्ली में रहता नहीं है, लखनऊ में रहता नहीं है, कोलकाता में रहता नहीं है, हैदराबाद में रहता नहीं है, तो मुंबई या बैंगलोर बचता है। अब मुंबई या बैंगलोर में मुंबई के साथ एक और बात है जो दी हुई है कि मुंबई में रहने वाला व्यक्ति बी और ई के साथ काम नहीं करता, यानी बी कहाँ रहता है? बी रहता है बैंगलोर में, बी बैंगलोर में रहता है। अब मुंबई में रहने वाला व्यक्ति बी और एच के साथ काम नहीं करता, यानी कि बी और ई के साथ काम नहीं करता, अर्थात मार्केटिंग नहीं करता और एचआर नहीं करता। तो अगर ए मुंबई में रहता हो, ए मुंबई में रहता हो तो ए क्या करेगा? फाइनेंस, ए फाइनेंस का काम करेगा। दो लोग बच गए हैं डी और जी, दो लोग डी और जी बच गए हैं और इनके लिए काम कौन-कौन से बच गए हैं? दो ही काम बच गए हैं, या तो मार्केटिंग या फाइनेंस, या तो मार्केटिंग या फाइनेंस डी करेगा, और जी के साथ भी ये होगा कि या तो फाइनेंस, या तो फाइनेंस या मार्केटिंग, या तो मार्केटिंग। और ये रहेंगे कहाँ? दो जगहें जो एक साथ थी जहाँ पे बी नहीं रह सकता था, जहाँ पे बी नहीं रह सकता था और ई भी नहीं रह सकता था, अर्थात वो दो जगहें चेन्नई या दिल्ली, चेन्नई स्लैश दिल्ली, या तो ये चेन्नई में रहेंगे या दिल्ली में रहेंगे डी, और ये भी जी भी या तो चेन्नई में रहेंगे या दिल्ली में रहेंगे। और ई जो एचआर है, ई जो एचआर है वो कहाँ रहेगा? चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ यही बच गई थी ना जगह, चंडीगढ़, चंडीगढ़ में रहेगा। अब प्रश्न संख्या 96 देखते हैं। अब प्रश्न संख्या 96 कह रहा है कौन निम्न में से किस विभाग में डी काम करता है? मानव संसाधन, विपणन या वित्त? तो डी के लिए तय नहीं कर सकते। डी के लिए सही उत्तर क्या होगा? डी जो है या तो मार्केटिंग में या फाइनेंस में जॉब करता है। तो 96 प्रश्न यहीं पे देख लेते हैं कि डी के लिए क्या आंसर होगा। 96 का उत्तर होगा तय नहीं कर सकते, कांट डिटरमाइंड, कांट डिटरमाइंड। तो 96 का उत्तर हो गया कांट डिटरमाइंड। अब 97 प्रश्न आया, प्रश्न संख्या संतानवे। प्रश्न संख्या संतानवे क्या कह रहा है? ए किस स्थान पर नियुक्त है? तो ए मुंबई में नियुक्त है। ए कहाँ नियुक्त है? मुंबई में। तो ये हो गया प्रश्न संख्या संतानवे का आंसर। संतानवे में ए ऑप्शन दिया हुआ है मुंबई, तो ऑप्शन ए सही होगा।
प्रश्न संख्या 97 हो गया। अब 98 प्रश्न देख लेते हैं। 98 प्रश्न में कह रहा है कि किस विभाग में, 98 प्रश्न में किस विभाग में तीन एग्जीक्यूटिव हैं, तो फाइनेंस में भी और मार्केटिंग में भी, मार्केटिंग एंड फाइनेंस में, मार्केटिंग एंड फाइनेंस में तीन एग्जीक्यूटिव हैं। आप देख लें, मार्केटिंग में बी है और फाइनेंस में, मार्केटिंग में बी है, जी है और एच है, और फाइनेंस में ए है, एफ है और डी है। अगर एक को रख लेते हैं किसी को, तो मार्केटिंग या फा-, और फाइनेंस में दोनों में तीन तीन एग्जीक्यूटिव हैं। ये हो गया प्रश्न संख्या 98। अब प्रश्न संख्या 99 देख लेते हैं। 99 में कह रहा है अगर डी विपणन विभाग में काम करे, डी जो है मार्केटिंग, डी के लिए मार्केटिंग अगर फिक्स कर दी जाए, डी के लिए केवल केवल मार्केटिंग फिक्स कर दी जाए अगर, तो कौन कौन है जो फाइनेंस में काम करेगा? तो फाइनेंस में कौन कौन काम करेगा? फाइनेंस में जी काम करेगा, फाइनेंस में ए काम करेगा और फाइनेंस में एफ काम करेगा। तो G F A, G F A कौन सा ऑप्शन है? जी एफ और ए, ये कौन सा ऑप्शन है? ये है ऑप्शन बी। तो प्रश्न संख्या 99 का उत्तर हो गया ऑप्शन बी। 99 का उत्तर ऑप्शन बी हो गया। अब प्रश्न संख्या 100, प्रश्न संख्या 100 देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 100 में कह रहा है कि अगर डी फाइनेंस में काम करे, डी के लिए फाइनेंस को फिक्स कर दिया गया है, डी अगर फाइनेंस में काम करे तो कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो सी वाला जोड़ा आप यहाँ पे देखें जो ऑप्शन में दिया हुआ है, सी जोड़ा सही नहीं है। ए वित्त विभाग और हैदराबाद, ए वित्त विभाग तो है मगर हैदराबाद नहीं है, मुंबई है, तो ये जोड़ा ए सही नहीं है, तो इसका उत्तर होगा सी।